बीजेपी के 41 सीटो पर उमीदवार उतारने के बाद अब कॉंग्रेस में भी टिक्टो को लेकर सक्रियत आप बठना सुरू हो गया है। पर सिटिंग डेटिंग फॉर्मूले पर विचार कर सकती है। इस बैठक के बाद कॉंग्रेस में टिक्टो के लिए पूरी एक्सराइज दिल्ली के लिए इस्तनांतरित हो जाएगी। स्क्रियनिंग कमेटी की लगातार बैठक की चलेंगी। इसके बाद अगले सकता कॉंग्रेस की केंद्रे चुनाव समेती की बैठक होगी और उसके बाद जारी होगी उमीदवारों की पहली लिस्ट। पहली लिस्ट में किसका नाम आता है और किस पर डिलीट बटन दबाय जाता है यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा।